Rajasthan के लोगों को प्याज के दामों में कुछ राहत मिलने लगी है। दो दिन पहले तक जहां पर प्याज सौ रुपये किलो तक बिका था, वही प्याज आज पैंसठ रुपये साठ रुपये के आसपास पहुंच गया है। इसकी वजह क्या रही है, ये हम पूछेंगे व्यापारियों से। हमारे साथ में लालकोट सब्जी मंडी के अशोक जी हैं। अशोक जी से पूछेंगे, अशोक जी क्या वजह रही कि दो दिन में लोगों को अच्छी राहत मिली है?
ऐसा है, जो प्याज पहले आ रहे थे केवल आठ दस ट्रक आ रहे थे, आज ट्रक है पचास। तो प्याज क्या नाम जो है भाव इसलिए किसान खोदा खोद लगा है कि कहीं भाव और डाउन ना हो जाए। तो किसान छोटा बड़ा नहीं देख रहा, किसान देख रहा है केवल खोदना है और पैसे बनाने हैं हमको। और अगर ये बढ़ जाता प्याज तो इसके डबल हो जाते और पैसे वो नहीं सोच रहे, वो ये सोच रहे हैं कि हमें तो खोदना है और प्याज खोदा खोद लगे। आज पचास ट्रक एक साथ आ गए हैं, इस वजह से भाव डाउन हो गया और आने वाले टाइम में और डाउन होगा, प्याज हो जाएगा चालीस रुपए किलो।
कुछ लोग हैं जिन्होंने काफ़ी दिनों बाद प्याज खरीदे हैं। सर, आपने प्याज कितने दिन बाद लिए?
सर मैंने पूरे एक महीने बाद प्याज खरीदा है और बहुत ही अच्छा लग रहा है। आज रेट कम हुई है, पहले सत्तर रुपये अस्सी रुपये किलो होती थी तो मैं नहीं लेता था, मंडी में आके चला जाता था वापस। तो आज पचास रुपये किलो मिला है तो बहुत खुशी हो रही है कि आज शाम को प्याज खा ही लेंगे।
मैंने दस दिन बाद लिया।
कल परसों आपने भाव तो पूछे होंगे, दो दिन पहले भी, तीन दिन पहले भी। हाँ, वो क्या भाव था उस टाइम?
उस समय अस्सी रुपया किलो, अस्सी नब्बे।
नब्बे रुपए किलो तक के जो है भाव Market में था और लोगों ने लिए भी। लेकिन कई लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने प्याज से तौबा कर ली थी, उन्होंने प्याज जो है कुछ दिन तक लिए ही नहीं और अब जो है दामों में जब राहत मिली है तो लोग प्याज को उपयोग में लेने लगे हैं। जयपुर से कैमरा पर्सन अभिजीत शर्मा के साथ रामस्वरूप, Swaraj Express.